वहाँ पर अगर मान लो कोई और जब तक धर्म होता है तब तक उनका वो है पूरी तरह से उनको ख़त्म करने की कोशिश की जाती है। ब्रिटेन में जो है वहाँ के जो क्रिश्चियन लोग हैं उनको पकड़ पकड़ के सड़कों पर मारा काटा जा रहा है।
बस बहुत हो गया, हमारे बच्चे को सुरक्षित करो, कट्टरपंथी मुस्लिमों को देश से बाहर करो। ये नारा इन दिनों ब्रिटेन की सड़कों पर जोर पकड़ रहा है। जी हां, वही ब्रिटेन जो एक समय दुनिया में ज्यादातर देशों पर हुकूमत कर चुका है, वही ब्रिटेन सांप्रदायिक दंगों की आग में झुलस रहा है। जली हुई गाड़ियां, लाखों की भीड़, सड़कों पर चारों तरफ पुलिस ही पुलिस, गिरफ्तार होते दंगाई और जोर आवाम में नारेबाजी करते लोगों का यह नजारा बांग्लादेश, सीरिया या फिर किसी और देश का नहीं बल्कि ब्रिटेन का है, जो 13 सालों के बाद सबसे भयानक सांप्रदायिक दंगों को झेल रहा है और वजह है कट्टरपंथी। लेकिन कैसे, ऐसे क्या किया कट्टरपंथियों ने कि पूरा ब्रिटेन सड़कों पर उतर आया है? क्या सच में यह मामला 3 बच्चियों की मौत से जुड़ा है या सिर्फ ये एक अफवाह थी? आखिर क्यों ब्रिटेन के इन हालातों को देख डरा भारत? क्या भारत को अपना भविष्य नजर आ रहा है? क्या ब्रिटेन में हो रहे दंगे से भारत को सीख लेनी चाहिए? ये जानने से पहले चलिए इन दंगों के कारण को समझते हैं। दरअसल इस पूरे मामले की शुरुआत होती है 29 जुलाई से, जब ब्रिटेन के साउथपोर्ट में टेलर स्विफ्ट का थीम डांस पार्टी में छोटी उम्र की 3 बच्चियों की बेरहमी से चाकू घोंपकर हत्या कर दी गई, जबकि 8 दूसरे बच्चे और कुछ बड़े लोग भी इस पूरे कांड में बुरी तरह घायल हो गए। इस हत्याकांड के कुछ समय बाद ही किसी ने सोशल मीडिया के जरिए ये न्यूज ब्रेक कर दी कि इस पूरी वारदात के पीछे एक कट्टरपंथी मुस्लिम का हाथ है। बस फिर क्या था, ब्रिटिशर्स में गुस्से की ज्वाला फूट पड़ी और मुस्लिम शरणार्थियों के खिलाफ Bristol, Hull, Liverpool, Manchester, Blackpool और कई जगहों पर हिंसक प्रदर्शन शुरू हो गए। जिन होटल्स में मुस्लिम शरणार्थी रुके थे उन्हें आग के हवाले कर दिया गया, वाहनों में आग लगा दी गई, मुस्लिम शरणार्थियों के खिलाफ जमकर हंगामा काटा गया। हालांकि एक कट्टरता की मिसाल पेश करते हुए मुस्लिम शरणार्थियों ने भी हंगामे में घी डालने का काम किया और कट्टरता का सबूत देते हुए ब्रिटिशर्स जहां दिखे उन्हें पीटना शुरू कर दिया, जैसा कि आप क्लिप में देख सकते हैं। कुछ कट्टरपंथी राह चलते ब्रिटिशर्स को पकड़ते हैं और उसे बेरहमी के साथ पीटने लगते हैं, वो भी बेवजह। इतना ही नहीं, सड़कों पर अल्लाह अकबर के नारे लगाते हुए लोगों के साथ मारपीट की जाती है और तो और शरणार्थियों द्वारा बड़ी शान से कहा जाता है कि हमने डटकर मुकाबला किया, मानो कोई जंग हो रही हो। वहीं ब्रिटिश के मूल निवासियों ने भी डरने की जगह पुलिस के सामने डटकर खड़ा होना शुरू कर दिया, क्योंकि अब बात देश और देशवासियों की सुरक्षा पर आन पड़ी है। पुलिस जहां लगातार दंगाइयों को गिरफ्तार कर रही है, वहीं ब्रिटिशर्स सिर्फ एक ही मांग कर रहे हैं कि इन कट्टरपंथियों को देश से बाहर निकाला जाए। वहीं ब्रिटेन के प्रधानमंत्री केर स्टैमर ने दंगाइयों पर कड़ी से कड़ी कार्यवाही की बात की है और पुलिस प्रशासन को पूरे देश में तैनात कर दिया गया है। सड़कों पर फोर्स बढ़ा दी गई है और स्पेशल फोर्स भी लगा दी गई है। साथ ही जेलों की कैपेसिटी भी पहले से ज्यादा कर दी गई है। बता दें कि उन 3 बच्चियों में एलिस डेसिल्वा अगुइर, 7 साल की एस्ली डॉट स्नेटका और 6 साल की बेबी किंग शामिल हैं। जबकि इस पूरे मामले का आरोप 17 साल के एक्सेल राकदू बाकाना पर है, जिसे गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन ब्रिटिशर्स अभी भी दंगे को बंद नहीं कर रहे। ईंट पत्थर फेंकना, पुलिस पर हमला, नारेबाजी, ये सब चरम पर पहुंच चुका है। हालांकि ब्रिटेन में मुस्लिमों के खिलाफ ये कोई पहला प्रदर्शन नहीं है, बल्कि ऐसे प्रदर्शन साल दर साल देखने को मिलते रहते हैं। लेकिन बीते 13 सालों का सबसे खतरनाक और भयानक प्रदर्शन इस वक्त ब्रिटेन में चल रहा है, जिसे देखकर भारत को सबसे ज्यादा डर लग रहा है। लेकिन क्यों, जानने से पहले वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दरअसल दोस्तों, ब्रिटेन में जो कुछ भी हो रहा है उसमें भारत के डरने की वजह भी कट्टरपंथ और कट्टरपंथी हैं, जो न सिर्फ भारत बल्कि दुनिया भर के लिए खतरा बन रहे हैं। जहां जहां ये बसे हुए हैं वहां वहां उन देशों को दीमक की तरह अंदर ही अंदर खोखला कर रहे हैं। यही कारण है कि कट्टरपंथ के खिलाफ आज ब्रिटेन के लाखों लोग सड़कों पर उतर आए हैं। सैकड़ों घायल हो चुके हैं, कईयों ने अपनी जान गंवाई है, लेकिन फिर भी दंगे जारी, वो भी सिर्फ एक छोटी सी अफवाह की वजह से। जी हां, सही सुना आपने, अफवाह। ब्रिटेन जिस आग में झुलस रहा है वो एक अफवाह के कारण उठी चिंगारी की वजह से हुआ है। असल में जिन 3 बच्चों की हत्या हुई उन्हें मारने वाला कोई मुस्लिम नहीं है, लेकिन ये अफवाह उड़ाई गई कि ये सब एक मुस्लिम युवक ने किया है, इसलिए ब्रिटेन में दंगे शुरू हो गए। अब सोचिए, ब्रिटेन जहां मुस्लिम की उतनी ज्यादा आबादी भी नहीं है, वहां अगर छोटी सी अफवाह इस भयानक दृश्य में बदल सकती है तो भारत का क्या होगा? क्योंकि भारत में 20 करोड़ से भी ज्यादा मुस्लिम्स रहते हैं और रोहिंग्या घुसपैठियों ने तो पूरे भारत में अपनी जगह बनाई है। उत्तर प्रदेश से लेकर उत्तराखंड तक, पंजाब से लेकर हरियाणा, बिहार, राजस्थान, झारखंड, जम्मू कश्मीर, हैदराबाद, कानपुर जैसे तमाम राज्यों, शहरों में रोहिंग्या की संख्या बढ़ती जा रही है। एक आंकड़े के मुताबिक भारत हर महीने 200 से भी ज्यादा रोहिंग्या मुसलमान अवैध तरीके से दाखिल होते हैं और भारत में बैठे कट्टरपंथ के आका इनकी मदद करते हैं। इन्हें मदरसों में ठहराया जाता है, मस्जिदों में शरण दी जाती है और फिर कट्टरपंथ के ठेकेदार इनके फर्जी दस्तावेज जैसे Aadhaar card, PAN card, ration card, e Shram card, यहां तक कि वोटर कार्ड बनवाकर वोटर लिस्ट में भी इनका नाम चढ़वा देते हैं।
आंकड़ों की माने तो भारत में 50,000 से भी ज्यादा रोहिंग्या घुसपैठिए गैरकानूनी तरह से रह रहे हैं, जबकि ऑफिशियल साइट्स पर इनकी गिनती 14,000 से भी कम है। यानी आप समझ रहे हैं कि ये घुसपैठिए किस तरह देश के कोने कोने में फैल चुके हैं और इनकी पहचान करना मुश्किल हो रहा है। हर साल बड़ी संख्या में अवैध घुसपैठ करने वाले इन कट्टरपंथियों को पकड़ा जाता है, लेकिन इसके बाद भी भारत के कई हिस्सों से ऐसे जहां डेमोग्राफी पूरी तरह से बदलने का दम रखते हैं, जैसे झारखंड, जहां के ज्यादातर हिस्सों में मुस्लिम घुसपैठियों ने आदिवासियों का जीना दुश्वार कर दिया है। बिहार, झारखंड, कानपुर, जम्मू कश्मीर जैसे तमाम राज्यों में बसे कट्टरपंथी लव जिहाद, धर्म परिवर्तन और लैंड जिहाद का गंदा खेल भी खेल रहे हैं। इसलिए भारत सरकार को सचेत होने की जरूरत है, क्योंकि एक नहीं, सरकार को कई बार सचेत किया जा चुका है। तमाम मंत्रालयों, नेताओं द्वारा कि ये घुसपैठ भारत की आंतरिक सुरक्षा के लिए मुसीबत बन सकते हैं। ये भारत की डेमोग्राफी के लिए खतरा है, ये भारतवासियों के लिए खतरा है, जिसका सबूत हम वक्फ एक्ट पर बौखलाए मौलानाओं के जरिए देख सकते हैं। दरअसल हाल ही में सरकार ने वक्फ एक्ट को लेकर चर्चा शुरू कर दी है। अगर आप नहीं जानते तो बता दें कि वक्फ एक्ट के जरिए सरकार को मुस्लिम समुदाय की संपत्तियों और धार्मिक संस्थानों के प्रबंधन और नियमन के लिए कानून बनाने की इजाजत मिलेगी। इससे होगा यह कि मुस्लिम समुदाय द्वारा जबरदस्ती जबरन जमीनों पर अवैध कब्जा, कमजोर मजारें जो खड़ी की जा रही हैं, गरीब लोगों की जमीन को हड़पा जा रहा है, मस्जिदें दरगाह बनाई जा रही हैं, उन्हें भारत को काफी हद तक राहत मिलेगी। लेकिन बौखलाहट देखिए, सरकार ने अभी सिर्फ वक्फ एक्ट को लेकर चर्चा की है कि फर्जी मौलानाओं ने सरकार को धमकाना शुरू कर दिया, दंगे की बात शुरू कर दी। कुछ ऐसा ही नजारा CAA कानून के वक्त भी देखने को मिला। चारों तरफ दंगों का माहौल बनाया गया। शाहीन बाग के प्रदर्शनकारी तो सड़कों को रोक कर बैठ गए, पथराव किया गया, लेकिन पुलिस प्रशासन ने मुस्तैदी के साथ डटकर इन बेकाबू हालातों को संभाल लिया। लेकिन ब्रिटेन की तरह अगर भारत में ऐसी कोई चिंगारी फूटती है, कोई अफवाह उड़ती है, तो स्थिति को काबू करना मुश्किल हो जाएगा। कट्टरपंथियों को रोकना बेहद खतरनाक साबित होगा, क्योंकि भारत में इनकी संख्या करोड़ों में है और साल दर साल ये संख्या बढ़ती ही जा रही है। भारत के कई इलाके तो ऐसे हैं जहां कट्टरपंथियों ने मूल निवासियों का जीना मुहाल कर दिया है। ऐसे में कट्टरपंथ से तंग आ चुके लोग कुछ भी रोक नहीं पाएंगे। अवैध कब्जा, जबरन धर्म परिवर्तन, लैंड जिहाद जैसी तमाम बुराइयों के खिलाफ देश में हिंसा भड़क उठेगी। इसलिए सरकार को अभी से इसके लिए प्लान तैयार रखना चाहिए और इन कट्टरपंथी घुसपैठियों के खिलाफ जल्द से जल्द कोई एक्शन लेना चाहिए, ताकि भारत को ब्रिटेन जैसे भयंकर दंगों का सामना ना करना पड़े और देश की सुरक्षा भी सुनिश्चित की जा सके। क्योंकि एक भारत ही है जहां हिंदुओं की संख्या ज्यादा है और जहां हिंदू पूरी तरह से सुरक्षित हैं, जबकि बाहरी देशों में कट्टरपंथियों ने हिंदुओं के साथ कैसी बर्बरता दिखाई है, ये देखने के लिए ज्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं है। हमारे पड़ोसी मुल्क बांग्लादेश और पाकिस्तान को ही देख लीजिए, जो भारत की ही मेहरबानी से बने और आज हिंदुओं को आंख दिखा रहे हैं। खैर, रोहिंग्याओं, घुसपैठियों और कट्टरपंथी मुसलमानों पर आपकी राय क्या है? क्या आपको लगता है कि सरकार को इनके खिलाफ क्या फैसला लेना चाहिए? हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें।
दोस्तों, आपको स्क्रीन पर दो और वीडियोस दिखाई दे रही हैं, जिसे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें।